और इस दिशा में सोच भी रहें, इस दिशा में काम भी आगे बढ़ा रहें। अब हमारे विचार क्योंकि पिछले 70 सालों में अनेक बार इस विश्यों पर जल के विश्यों पर, रिजुमिनेशन के, रिवर्स के विश्यों पर चर्चा हुई होगे। लेकिन पहले वो सिर्फ चर्चाओं तक सिमित रहता था, अब वो चर्चाएं स्मूर्थ रूप लेकर के धरातल पर उतर रही हैं। लेकिन हमें और ज्यादा सिंक्रनाइज तरीके से काम भी करने की चुरूत है, और सिंथेसाइज तरीके से इफर्ट्स करने की भी आविश्यों शक्ता है। और हम अपने इफर्ट्स को और अधिक मल्टिप्लाय और अधिक प्रॉड़क्टिव तब बना सकते हैं। जब हम उनको साइन्टिफिकली एविडेंस के बेस पर उन पर काम करें। ताकि हमारे प्रयास जो हैं वह हमारे जितने भी प्रयास हैं वह सारे के सारे सब्रयास जो हैं वह प्रॉड़क्टिव और ज्यादा उप्योगी हो सके। देश की सरकारों में पहले जो जो जिस तरह की अवस्ताहिति वहां जिस तरह से समाज के लिए मेथे विशें को लेएं समय में जो मेहतोपूर्ण विशेख होने वाले या जो चुनातियां आने वाले उनको लेकर के जिस तरह के उदासी इंता का भाव था क्योंकि जब अगर हम 50 साल पहले की परिस्थितियों को उठा करके देखें देश में पर कैपिटा वाटर अवेलेबिलिटी इस तो बी सब्वेर अरूंड 5000 क्यूबिक बीटर्स और मोर देन पाइट उतनी बरसात होते हैं उतना ही पानी उप लग दोता है लेकिन क्योंकि पॉपलेशन जो है वो साड़े तीन गुना बड़ी तो आज हमारी पर कैपिटा अवेले पर चिंता भी कर दे थे हमारी सरकारें उसको ले करके अनेक तरह की चिंताएं भी करती थी फूट सिक्यूर्टी आने वाले समय में कैसे होगी दोजार पचास तक दुनिया की आवश्चक्ता जो नाइन बिलियन परजन हो जाएंगे हमारे देश की आबादी बढ़कर के दोजार पचास में जहां पहुंचेगी उस समय हमारी आवश्चक्ताओं की प्रितिपूर्ती हम किस तरह से कर पाएंगे इन विश्चाँ पर चर्चा तो होती होगी लेकिन उन चुनावतियां और नासन संकट के समाधान के लिए हमें क्या काम करना है शायद उसको लेकर के कहीं उदासी इता थी उसको लेकर के जिस तरह के ठोस कदम उटाए जाने थे हम नहीं उटा पाए उसके कारण से एक आए और यह जो क्लाइमेट चेंज का इंपक्स संकट होगा या दस साल पहले भी कि नेक्स डिकेट का संकट होगा नेक्स जनरेशन का संकट हो था हम आँख मूंद करके उससे प्रती उदासीन होकर के बैटे थे लेकिन आज जब चुनाती हमारे सामने आकर के खड़ी होगी और भारत जैसे देश के सामने जहां आबादी क तुलना में पानी की अवैलबिलिटी बहुत कम है अठारा प्रतीशत का आबादी और अठारा परसंट कैपिटल पॉपुलेशन के अगेंस में केवल चार परसंट जब पानी है और हमारी डिपेंडबिलेटी जब अंडर्डाउन पर इतनी जादा है हमारा जिए स्पैशिय से अगर हमने पहले इफर्ट की होते तो शायद आज हमारे सामने इतना बड़ा संकत नहीं होता लेकिन आस्था से लेकर करके अर्थवेवस्ता तक जो सबसे महत्वपूर्ण घटक है आस्था जैसे मैंने का कि हमारी नदिया हमारे जल्समसादन हमारे लिए आस्था क्या व सबसे महत्वपूर्ण घटक है उसका चिंतन copper समय में सरकारों नहीं किया उसके कारहरं से चुनाथी कंड़ी हुए थी और इस नए यूक का सूतरपात 2014 में जब देश की प्रधानमंत्री पतपर्ध देश की जंता ने आशिरवाद दे करके नरेद्र मोदी जी को आसीन किया और एक संयोग था मुझे लगता है कि शायद कहीं देवी ये संयोग था कि वो गुजराच छोड़ करके वारानसी में जाकर कि उन्होंने चुनाव लड़ा और जैसा उन्होंने कहा था कि मुझे लगता है कि मा गंगा ने मुझे सेवा काउसर दिया है मुझे बुलाया है और उसके बाद में जिस तरह से भारत में हुआ नदियों के बारे में सोचने की जो नई परंपरा नई विधार भारत में रिएस्टेब्लिश हुई एक हॉलिस्टिक प्लैनिंग अप्रोच के साथ में जिस तरह से प्लैनिंग हुए उसके उफर्ट हुए और उसका परिणामा जब दिखता है जब पूरा देश देश भी देख रहा है और पूरी दुनिया में उसको देखती है कि हम ट्रांस्फॉर्मेशन जिस काम को करने में हम जो है इंग्लेंड को 20-30 साल का समय लगा जर्मनी को राहिन के ट्रांस्फॉर्मेशन में अठाइस-30 साल का समय लगाओगा डेन्यूब के ट्रांस्फॉर्मेशन में शायद स्वीडन को 25 साल से ज़्यादा का समय लगाओगा हम पांच साल में उस काम को उसी एफिकेसी के साथ में पूरा कर पाए ये जो नई परंपरा का सुत्रपात हमने किया उसके पीछे अगर कोई एक कारण था वो कारण था उन वो पांच प्रिंसिपल्स के आधार पर काम करने और वो केवल गंगा रदी के पुरुद्धार के लिए गंगा बेसिन के पुरुद्धार के लिए काम करने वाले नमावी गंगे मिशन करने प्रिंसिपल जो पहले एक ट्रेंस में एक एड़िजमेंट लिगा होता था रामबा नौशनी उनसे हर्ड लिखा होता था रामबा नौशनी सब बिवारियों की एक दवा है मुझे लगता है कि जिदनी चुनौतियां सामने खड़ी है उन सब की एक दवा अगर कोई है तो यह प्रिंसिपल जो पांच पी का प्रिंसिपल है जिसके बारे में चर्चा अभी आदने तारे साथ ने की थी कि पॉलिटिकल विल हो, पाप्लिक स्पैंडिन हो, पाटनर्शिपस हो और इं सब पांच जो alot को इन पांच पी के प्रिंसिपल पे हम काम करें तो निश्चित रूप से सफल्ता प्राप्त हो सकती है निश्चित रूप से हम आगे बढ़ सकते हैं देश की सरकार मानि मोदी जी के नेत्रतु में देश को जिस तरह से आगे ले जा रही है और आने वाले समय में जिस गती से हमारा देश आगे बढ़ रहे हैं दो ट्रिलियन से तीन ट्रिलियन की एकॉनोमी पर पहुंचे और बहुत शशक त्थोस कदमों के साथ में हम पांच जिलियन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और पांच से दस जिलियन के आगे का रूड मैप भी तेयार है आज हम दुनिया की पांच नहीं सबसे बड़ी एकॉनोमी भी बन गए हैं और आज दुनिया के सारे एकॉनोमिक एनलिस्ट जो लोग हमारे धुर भी रोती हैं ऐसे करके और ब्लूमबर्ग तक सारे लोग सब लोग इस बात को एक समवेट सरसे स्विकार कर रहे हैं कि आने वाले तीन-चार साल के अंदर-अंदर हम जेपैन को पीछे चोड़ करके हम जर्मनी को पीछे चोड़ करके दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ वेबस्ता हो ज झाले गिटे खूर लोग 수क क्वेम जर्मनी को भीछे चार सा!